Hello friends, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक। आज हम दो PhD के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि न्यू नोटिफिकेशंस हैं एंड UGC NET 2024 का भी कुछ अपडेट आया है कैलेंडर के माध्यम से, उसे हम आपको बताएंगे। तो ये शॉर्ट नोटिस रहेगी सभी, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। PhD के अच्छे एप्लीकेशन फॉर्म दो हम आपको देने जा रहे हैं। इसकी लास्ट डेट 7 अक्टूबर 2023 तक है। एंड दोस्तों, इसके साथ ही PhD एंट्रेंस एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दे दिए हैं। सभी सब्जेक्ट का Research Methodology के साथ पीडीएफ फॉर्मेट में क्वेश्चन पेपर आंसर के साथ अवेलेबल है, जिसे आप लेकर प्रिंट कराकर अपना नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। यानी कि एमसीक्यू में क्वेश्चन है तो उसे आप अच्छे से एक रिवीजन के तौर पे भी ले सकते हैं। अगर आपका तुरंत एग्जाम है तो आपको काफ़ी उससे हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो ये सभी यूनिवर्सिटी के में काम आएगा। साथ में एनटीए का जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है उसमें भी ये आपकी मदद करेगा। तो इसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप चेक कर सकते हैं। तो ये एनटीए की नोटिस है, जो कि एनटीए का जो एग्जामिनेशन कैलेंडर है 2024-25 का, उसकी नोटिस है। तो एनटीए ने नोटिस 14 सितंबर को रिलीज़ की थी, जिसके माध्यम से आपको ये पता चल जाएगा कि जैसे कि इसमें जो 6 पॉइंट है इसमें कहा गया है, आप ये देख सकते हैं। UGC NET session 1 computer based test जो है उसका जो एग्जामिनेशन डेट है वो है 10 जून से 21 जून 2024 तक। यानी कि ये जो 2024 का कैलेंडर है उसकी नोटिस है और ये एक्सपेक्टेड डेट है। ठीक है, 10 जून से 21 जून में के बीच में आपका ये एग्ज़ाम होगा। ठीक है, कौन सा? UGC NET session 1 का। और भी बहुत सारी एग्जामिनेशन है, ये अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हो। अब हम बात करेंगे PhD के एप्लीकेशन फॉर्म की। तो ये जो मेन अपडेट थी वो अभी 2023 का जो है UGC NET exam, उसका कोई अपडेट नहीं है। अगर हम एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें PhD की, तो सबसे पहला अभी हाल में ही एक महात्मा का महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड यूनिवर्सिटी बरेली से PhD के नोटिफिकेशन आए हैं। इसे आप इधर देख सकते हो, ये कॉर्नर पे यहाँ पर नोटिस है for PhD DSc delete admission. ठीक है, 18/9 यानी कि कल ही ये नोटिस आई है, इसे हम आपको दिखाते हैं। तो ये है वो नोटिस, आप इसे देख सकते हो, mjpru Bareilly का रुहेलखंड यूनिवर्सिटी है। इसमें कहा जा रहा है कि रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली PhD delete DSC में सत्र 2023-24 में प्रवेश परीक्षा हेतु आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इसका जो डायरेक्ट मोड का एडमिशन है वो हो चुका है, यानी कि जो फेलोशिप वाले थे उनका हो चुका है। ये प्रवेश परीक्षा के लिए एप्लीकेशन है, इसमें ओनली पीजी लो के लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर आप नेट वाले भी हैं तो भी आप कर सकते हो अगर आप चाहो तो, लेकिन एंट्रेंस एग्जाम इसमें देना होगा। और इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, वो आपको दिखा देते हैं वेबसाइट पर। बट अभी इसकी पूरी नोटिस नहीं आई। इसमें कहा जा रहा था कि एप्लीकेशन फॉर्म जो है आवेदन स्वीकार करने की अंतिम तिथि 7 अक्टूबर 2023 है, और इसमें कहा जा रहा था कि 18 से यानी कि इसमें देख सकते हो application will start from dated 18/9/2023, यानी कि कल से ही स्टार्ट हो चुका है, इसमें कहा जा रहा है। बट अभी जो है इसकी डिटेल्स नहीं है, एप्लीकेशन तो रजिस्ट्रेशन इसका हो रहा है, बट अभी पूरी डिटेल्स सीट सब्जेक्ट का एलिजिबिलिटी का ये सब आया नहीं है आरईटी 2023 के लिए। वो हो सकता है आजकल में आ जाए तो हम आपको फिर वीडियो डिटेल में बना के दे सकते हैं। 7 अक्टूबर तक लास्ट डेट है। तो इसका जो सब्जेक्ट अवेलेबिलिटी है, रिसर्च एरिया, वो आपको दिखाते हैं।
तो वेबसाइट पर जब आप आओगे तो ये ऊपर आपको दिखेगा कॉर्नर पे, यहाँ पे रिसर्च एरिया, इसको आप चूज कीजिएगा। तो इसमें फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर है, फैकल्टी ऑफ आर्ट है, आयुर्वेद है, कॉमर्स है, एजुकेशन है, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी है, लॉ है एंड मैनेजमेंट है, फिर साइंस है। सारे डिपार्टमेंट पर आप क्लिक कर, जैसे फैकल्टी ऑफ साइंस आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि फैकल्टी ऑफ साइंस में कौन कौन से सुपरवाइजर्स अवेलेबल हैं और यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। तो सारी लिस्ट यहाँ पर दी गई है, जैसे कि अप्लाइड केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री है, जूलॉजी है, एनिमल साइंस जिसे आप कहते हैं, तो एनिमल साइंस में बहुत सारे सुपरवाइजर अवेलेबल हैं। और क्योंकि इसका कैंपस भी है एंड कॉलेज भी है तो सारी लिस्ट यहाँ पर दी गई है। आप ऐसे ही सभी डिपार्टमेंट का चेक कर सकते हैं। मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स, उसके बाद यहाँ पर अप्लाइड फिजिक्स का है, फिर ये सब हम साइंस का आपको दिखा रहे हैं। सी एस आई टी है, क्लिनिकल साइकोलॉजी है, फार्मेसी, प्लांट साइंस, स्टैटिस्टिक्स है, यानी कि बॉटनी प्लांट साइंस जो है वो स्टैटिस्टिक्स। तो 220 ये सुपरवाइज़र हैं किसमें, फैकल्टी ऑफ साइंस में। तो इसी तरह से आप सारे फैकल्टी का देख सकते हो, आपको ये पता चल जाएगा। आपको mjpru मतलब डायरेक्टरेट ऑफ रिसर्च की, डॉक्टरेट ऑफ रिसर्च की ये वेबसाइट है, इसमें आना पड़ेगा तो ही आप ये डिटेल देख पाएंगे। तो ये तो हो गई टोटल डिटेल mjpru को। अब हम दूसरी यूनिवर्सिटी आपको बता देते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। अभी इसकी सारी डिटेल्स अवेलेबल नहीं है, आते ही आपको वीडियो फिर बना के बता देंगे। तो जो यूनिवर्सिटी है वो है अगली बाबा मस्तनाथ यूनिवर्सिटी, PhD Admission. तो ये जो है यूनिवर्सिटी में, इसमें आपका एडमिशन 30 सितंबर दो हज़ार तेईस तक इसका लास्ट डेट है। एंड इसमें कहा जा रहा है कि the university select candidate through an entrance exam, ठीक है। यहाँ पर आपका पचास पचपन प्रतिशत आपका मार्क्स है अगर पीजी में तो आप अप्लाई कर सकते हो। 4 ईयर बैचलर डिग्री वाले भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म की यहाँ पर फीस एक हज़ार रुपये है, ठीक है। और ये जो 30 सितंबर लास्ट डेट है वो अभी एक्सपेक्टेड है, हो सकता है बढ़ भी जाए, ठीक है। और इस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी के साथ इसमें आपको वेबसाइट से भी आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं एंड आप काउंटर से भी एप्लीकेशन फॉर्म ले सकते हैं। बाकी फ़ीस आप ऑनलाइन भी जमा कर सकते हैं, ऑफलाइन भी। और इसकी जो वेबसाइट है B M U dot A C dot in, हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। पे करने के बाद आपको ये प्रिसाइज मैनर में फिल करके, अगर आप, आप दूर से एप्लीकेशन फॉर्म वेबसाइट से डाउनलोड करके भर रहे हैं तो आपको फिल करना पड़ेगा। इस प्रकार से आप इसे जमा करेंगे। इसमें सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं, तो economics, education, English, PhD, Hindi में, और history, political science, public administration, Sanskrit है, इंजीनियरिंग एजुकेशन है, उसके बाद PhD आयुर्वेदा है, PhD फार्मेसी है, उसके बाद बॉटनी है, PhD केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, जूलॉजी, ये सब हैं, PhD कॉमर्स भी है, तो ये PhD मैनेजमेंट स्टडीज़ भी है। तो इस तरह से इतने आपके सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। फीस स्ट्रक्चर भी यहाँ पर आपको दी गया है, इस वेबसाइट का भी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। तो आपको अगर यहाँ पर इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो ये हरियाणा की प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। हमको, हम आपको mjpru का एक बार फिर से वीडियो बनाएंगे जब डिटेल आ जाएगी। बाकी UGC NET की अपडेट हमने आपको बताई दी। तो ये थी पूरी अपडेट और PYQ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।